ओम शांति। आप सब बहुत खुश मौज में होंगे, मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे, हेल्दी होंगे, हैप्पी होंगे। आज मैं आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहूँगी। मेरे चैनल को, जो कि apna aangan मेरा चैनल है, उसको अभी दो महीने ही हुए हैं शुरू हुए, और आप लोगों ने इतना सारा प्यार उस चैनल को दिया है। आपने मेरे चैनल को 213 सब्सक्राइबर दिए हैं, उसके लिए मैं आपका दिल से शुक्रिया अदा करती हूँ। बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका और बहुत बहुत मेरी तरफ से आप सबको प्यार। आज हम बात करेंगे मैं एक snake plant की, जो कि लंबे पत्ते वाली वैरायटी होती है, लॉन्ग वाली वैरायटी होती है, उसका वीडियो आपके साथ में शेयर कर रही हूँ। मेरा वो गमला एकदम रूट बाउंड हो गया था, ओवर रूट हो गया था, तो उसका वीडियो, उसको मैं रिप्लांट कर रही थी, तो मैंने सोचा उसका वीडियो मैं आपके साथ में शेयर करूँ और मैं आप सबका धन्यवाद भी करूँ, इसलिए मैंने ये वीडियो आप लोगों के लिए बनाया है। और बहुत बहुत शुक्रिया। आप इस चैनल को सिर्फ देखकर, इससे इन्फॉर्मेशन ना लेकर, इस वीडियो से आप अपने जीवन में भी अपना अनुभव ज़रूर बनाएं। ये वीडियो सिर्फ इन्फॉर्मेशन के लिए नहीं है, बल्कि मेरे जितने भी वीडियो हैं वो सब आपको अनुभव युक्त बनाने के लिए हैं, ताकि आप भी Gradening में अनुभव युक्त बन जाए और आप अपने पौधों के साथ में बातें करने सीखे, उनके साथ में रहना सीखे, उनको अच्छे अच्छे वाइब्रेशन, पौधे हमें वाइब्रेशन देते हैं और हम पौधों को भी वाइब्रेशन देते हैं, तो हम भी पौधों को अच्छे अच्छे वाइब्रेशन दें, उनके साथ में कुछ समय बिताएं, तो वो पौधे, उन पौधों से हमें वाइब्रेशन मिलते हैं और हमारी वाइब्रेशन उन पौधों के पास में जाती है, जिससे वो पौधे भी सदा खुश रहते हैं, सदा हरे भरे रहते हैं। आपने सुना ही होगा, किसी कलह कलेश वाले घर में पौधा लगा देते हैं तो पौधा भी सूख जाता है। क्यों सूख जाता है? क्योंकि उस घर के जो गुस्से के वाइब्रेशन होते हैं वो उस पौधे को सुखा देते हैं। और जिस घर में प्रेम होता है, एक दूसरे मिलकर अच्छी तरह से रहते हैं, बहुत प्यार से चलते हैं, तो उस घर में पौधे भी कितने हरे भरे और सुंदर होते हैं। तो ये छोटा सा मैंने आपको एक ज्ञान की बातें आपके साथ में शेयर की हैं। आज का मेरा वीडियो रहेगा snake plant के ऊपर, उसको हम कैसे repot करें, और साधारण सा मेरा वीडियो है, लेकिन आप ऐसे वीडियो देखते देखते और उनके साथ में जब तक आप उनको अनुभव में नहीं लाएंगे, सिर्फ वीडियो देखना एक इन्फॉर्मेशन तक रहता है, और वीडियो को अप्लाई करना, उन बातों को अपने पौधों पर अप्लाई करना, वो एक अनुभव हो जाता है और अनुभव ही हमारा ज्ञान बन जाता है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। मैं ललिता स्वागत करती हूँ अपने यूट्यूब चैनल apna aangan में।
ये मेरी गार्डन सॉइल है और ये इसमें मैंने नीम खली नीम खली ज़रूर मिला लेनी चाहिए बरसात के सीज़न में, क्योंकि बरसात के सीज़न में मिट्टी में कुछ ना कुछ फंगस होता है तो वो फंगस इस नीम की खली से हमारे पौधों पर असर नहीं करेगा और वो धीरे धीरे फंगस भी फर्टिलाइज़र में डिकम्पोस्ट हो जाएगा। और ये हल्दी है, इस हल्दी को भी हम इस मिट्टी में मिला लेंगे। हल्दी हमारे पौधों के लिए बहुत उपयोगी होती है, कोई भी इसमें कीड़े मकोड़े होंगे, कोई भी तो वो सब इससे दूर हो जाएँगे। और सिंपल गार्डन सॉइल है जो कि मेरी एकदम पोषण से भरपूर है। मैं हमेशा उसमें गोबर की खाद ऐड करती रहती हूँ। मेरी गार्डन सॉइल में बहुत सारे केचुए हैं और वो केचुए मेरी मिट्टी को बहुत ही अच्छा बना के, भुरभुरा बना के रखते हैं। ये देखिए मेरी मिट्टी कितनी भुरभुरी है, ये देखिए। और snake plant को ज़्यादा फर्टिलाइज़र की ज़रूरत नहीं होती। ये देखिए केचुआ, ये देखिए ये, ये केचुए मेरी मिट्टी में बहुत ही ज़्यादा हैं। ये हमारे पौधों को नुकसान नहीं करने वाले हैं, ये हमारे पौधों की मिट्टी को और भी अच्छा बना देते हैं। काफ़ी घना हो जाता है। ये देखिए, ये इसको मैंने सबको अलग कर लिया है। ये यहाँ से यहाँ से जुड़ा हुआ रहता है, नीचे नीचे ये आपस में एक दूसरे से जुड़े हुए रहते हैं। तो मैंने इनको सबको अलग कर लिया है। मैं अब आपको इनको लगाना सिखाऊंगी। ये देखिए, ये मैंने नीचे छेद कर रखे हैं और छेद अच्छे होने चाहिए, मोटे-मोटे छेद कर रखे हैं, पाँच छः छेद कर रखे हैं। और इसमें मैंने ये हमेशा की तरह नीचे, ताकि मेरी मिट्टी बाहर नहीं निकले और कभी हम बाई चांस पानी देना भूल भी जाएं, बहुत दिनों तक हम पानी नहीं दे पाएँ, तो इसमें हमारी नमी भी बनी रहती है। ऐसे मैंने गमले तैयार कर लिए हैं। मैं इनको तीन से चार गमलों में शिफ्ट कर दूंगी। तो चलिए फटाफट काम करते हैं। मैंने भर लिया इनको, चार गमले अभी मैंने भर लिए हैं। देखते हैं तीन बनते हैं या चार बनते हैं। फिलहाल मैंने चार गमले इसके मिट्टी से भर लिए हैं। ये बहुत ही ऑक्सीजन देने वाला प्लांट है, इस ऑक्सीजन से भरपूर है और गंदी गैसें होती हैं, जो जहरीली गैसें होती हैं, उनको भी ये एब्जॉर्ब करता है। इस एयर, एयर प्यूरिफाई ये प्लांट है, इसमें बहुत ही शुद्ध हवा को शुद्ध करने की क्षमता बहुत ज़्यादा होती है इसमें। तो ये पौधा तो हमें ज़रूर लगाना चाहिए। इसकी तीन चार तरह की वैरायटी आती है, मेरे पास में इसकी चार वैरायटी हैं। तो आज मैं इसको रिप्लांट कर रही थी, तो सोचा मैंने मैं आपके साथ में इसकी repotting करूं। तो ये चार गमले मैंने भर लिए हैं। अब देखिए, देखते हैं कितने गमलों में मैं इनको लगाती हूँ। मैं इनको थोड़ा दूर दूर लगाऊंगी ताकि नए बेबी हमारे जल्दी से तैयार हों।
आप एक बार ले आएँ, फिर इससे आप अनेकों हज़ारों snake plant बना सकते हैं। अब मैं इसमें पानी डाल दूँगी बाद में, पहले एक बार सारे तैयार कर लेती हूँ। ये देखिए मैं इसको भी लगा दूँगी, देखेंगे इसमें से भी कोई प्लांट निकल के आता है क्या। ये देखिए ये इसका mother plant था, यहाँ से इसने अलग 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 अलग, ये देखिए ये देखिए अलग अलग ये गांठें निकाली थी और इन गांठों से खूब सारे snake plant निकल निकल कर गमला फुल हो गया था। अब इनमें हम वाटरिंग कर देंगे। पहली वाटरिंग हमें इतनी करनी होती है जो गमले से हमारा पानी निकल कर बाहर आ जाए, ताकि इसका पर्पज क्या होता है, ताकि हमारे पौधे में कोई एयर बबल्स ना रहे, हवा हवा का वो नहीं होना चाहिए। थोड़ी बहुत हवा होती है उससे कुछ नहीं होता है, लेकिन ज़्यादा गैप नहीं होना चाहिए, नहीं तो फिर हमारी जड़ें ख़राब हो जाती है पौधे के। इसलिए हमें पहली वाटरिंग इनमें इतनी करनी चाहिए जिससे पानी नीचे निकल कर आ जाए। मैंने एक snake plant से चार snake plant के पौधे तैयार कर लिए हैं और आपको अब मैं दिखा रही हूँ ये वाला देखिए snake plant, ये ड्वार्फ वैरायटी का snake plant है। ये मैंने पत्ते से, जो snake plant का पत्ता होता है जो गलकर या मतलब जो ज़्यादा बड़ा हो जाता है वो टूट कर गिर जाता है, साइड में से ख़राब हो जाता है, भद्दा हो जाता है, मैंने उस पत्ते से इसको तैयार किया था। और एक ये देखें, ये मैंने दो आपको मेरे पिछले वीडियो में आपको मैं लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, आप उस वीडियो में जाकर देखेंगे तो आपको समझ में आएगा कि ये मैंने कैसे ग्रो किए थे, पत्ते से कैसे मतलब इनकी रूटिंग तैयार की थी और ये प्लांट मेरे तैयार हुए थे। अब देखिए इनका अपडेट, ये इतने बड़े हो गए हैं। उस वीडियो में तो आपको ये छोटे-छोटे दिखाई देंगे, लेकिन इस वीडियो में देखिए ये ड्वार्फ वैरायटी वाला snake plant है और आज जो मैंने रिप्लांट किए हैं वो लॉन्ग वैरायटी वाले हैं। इनके पत्ते लंबे होते हैं और इनके पत्ते छोटे होते हैं। इसमें तीन चार तरह की वैरायटी आती है। बाकी कभी मेरे को समय मिलेगा तो मैं आपको उन snake plant की repotting भी करके दिखाऊंगी। ऐसे ही हंसते रहिए, खेलते रहिए, पौधों के साथ में मुस्कुराते रहिए। पौधे हमें बहुत खुशियां देते हैं और कुछ न कुछ नए प्रयोग करते रहिए। ये देखिए ये सारी कटिंग मैंने यहाँ पर लगा कर रख रखी है, जिनमें ज़्यादातर कटिंग मेरी सफल हो गई हैं, तैयार हो गई हैं।
और ये देखिए मेरी कोलियस के कटिंग की अपडेट, ये नई वैरायटी की कोलियस में लाई थी, उसकी कटिंग मैंने डाली थी, वो एकदम लग गई है, तैयार हो चुका है ये repotting करने के लिए। जब मैं इसको repotting करूँगी तो उसका वीडियो भी आपके साथ में शेयर करूँगी। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। धन्यवाद। ओम शांति।